अगर आपकी दुकान पर बिल्कुल भी ग्रहक नहीं आ रहे हैं, आपकी दुकान नहीं चल पा रही है, दुकान में बिल्कुल भी सेल नहीं होती है, तो आपकी दुकान ना चलने के कई कारण हो सकते हैं, हो सकता है आपकी दुकान पर किसी की बुरी नजर लगी हुई हो या फिर आपकी दुकान का काम किसी ने बांध रखा हो या आपकी दुकान पर किसी प्रकार का कोई वास्तू दोश बन रहा हो और या फिर आपकी जनम कुंडली में कोई ऐसा ग्रहक खराब चल रहा हो लेकिन ये जो पोटली यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ इसमें हमारे द्वारा पीला सरसों अभिमंत्रित करके आप तक पहुंचाया जाता है और इस पीला सरसों को आपने अपनी दुकान में लगातार एक हफ़ते तक प्रियोग करना होता है एक हफ़ते के बाद आपका जो पीला सरसों है वो अपना असर दिखाना आपको शुरू कर देता है और आपकी दुकान में जो समस्या चाहे वो पितर दोश था चाहे वो नजर दोश था चाहे वो कुछ किया कराया का बंधन का दोश था वो समस्त दोश इस पीला सरसों जो पोटली के अंदर अभिमंत्रित करके आपको भेजा जाता है ये एक पोटली हर प्रकार से आपकी दुकान में आ रही सभी दिक्त परिशानियों को दूर करेगी और इस पोटली को अगर आप अपने व्यापार में अपनी दुकान में प्रियोग करते हैं तो आपकी दुकान पर कभी भी कश्टमर्स की कमी नहीं होगी मात्र केवल ये 700 रुपए में आपको भेजा जाएगा इसमें भेजने का खर्च इसी में शामिल है पोटली का और अभिमंतरित पीला सरसों का जो खर्च है वो भी इसी के अंदर शामिल है साथियों मंतरों के द्वारा इसे अभिमंतरित किया गया है और अगर श्रधा से विश्वास से इस पोटली को आप अपनी दुकान में प्रियोग करोगे तो माता रानी की क्रिपा से आपको इसके बहुत अच्छे परणाम मिलेंगे और आपकी दुकान में कभी किसी प्रकार की ग्रहकों से जुड़ी हुई कभी भी कोई समस्या नहीं होगी और आपकी दुकान इतनी चलेगी कि जमाना देखेगा परमपिता परमात्मा की क्रिपा से आपका व्यापार बहुत अच्छा चलेगा बोलिये साचे दर्भारे की जै